The thaw parasite. 30 अगस्त 2009 को रिलीज हुई इस फिल्म के डायरेक्टर हैं मार्क लेविस। IMDb रेटिंग की बात करें तो फिल्म को 5.2 की रेटिंग दी गई है। फिल्म का स्क्रीन प्ले मार्क लेविस और मिचेल लेविस ने मिलकर लिखा है। फिल्म का रन टाइम है एक घंटा चौंतीस मिनट और ओरिजिनल फिल्म अंग्रेजी भाषा में है। फिल्म एक पोलर बियर को दिखाते हुए शुरू होती है। वहाँ कुछ लोग उसका शिकार करने के लिए खड़े थे। उन्हीं में से एक भालू पर गोली मारता है। पहले एक मिनट में ऐसा लगता है कि जैसे उसकी गोली से पोलर बियर पर कोई असर नहीं हुआ। अगले ही पल भालू उन पर हमला करने लगता है। इसके कारण वे सभी डरकर पीछे हट जाते हैं। अब पोलर बियर उन पर हमला करने ही वाला था कि वह गिरकर मर जाता है। यहाँ हम उस जानवर को भी देखते हैं जिसे वह खा रहा था। फिर वे भालू को उठाकर अपनी लैब में ले जाते हैं। अगला सीन एक विश्वविद्यालय में बदल जाता है। हम वहाँ कुछ छात्रों को देखते हैं। वे शोध के लिए अनुसंधान प्रयोगशाला जा रहे थे। हम एक लड़की देखते हैं और वह एवलिन है। वह डॉक्टर की बेटी है। उसके पिता का नाम क्रुपेन है। वह इस फिल्म में एक वायरस पर शोध कर रहे हैं। डॉक्टर क्रुपेन उसे अपने पास आने के लिए राजी कर रहे थे, लेकिन उसने मना कर दिया था क्योंकि वह उनसे नाराज थी। जब डॉक्टर क्रुपेन कहते हैं कि वह अपनी माँ की सारी संपत्ति उनके नाम पर रखेंगे तो वह सहमत हो जाती है। और दूसरी तरफ डॉक्टर क्रुपेन के साथी उसे बताते हैं कि वह भालू मर चुका है। ये वे लोग थे जिन्हें हमने फिल्म के शुरुआत में देखा था। वे डॉक्टर क्रुपेन के साथी थे। वे शोध कर रहे थे। भालू भी उनके शोध का हिस्सा था। और इसके साथ फिल्म में दो दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं कि डॉक्टर क्रुपेन कॉल पर किसी से बात कर रहे थे। उस आदमी का नाम बार्ट था जिससे वह बात कर रहा था। इधर डॉक्टर बार्ट को अपनी बेटी और अन्य छात्रों को यहाँ आने से रोक दिया था, लेकिन डॉक्टर क्रुपेन की बेटी इस बात को नहीं मानती थी। अब ये सभी हेलीकॉप्टर से रिसर्च लैब पहुंचते हैं। अगले सीन में हम रिसर्च फैसिलिटी के लोगों को भी देखते हैं। उनकी हालत सबसे ज़्यादा ख़राब थी। दूसरी तरफ अब एवलिन और उसके साथ वाले स्टूडेंट लैब तक पहुंचते हैं, लेकिन लैब में अंधेरा था क्योंकि लैब का ऊर्जा स्रोत सिर्फ एक जनरेटर था, वह काम नहीं कर रहा था। यहाँ डॉक्टर क्रुपेन की बेटी एवलिन और उनके साथी एटम अंधेरे में ही रिसर्च फैसिलिटी को देखते हैं और अचानक वे कमरे में आए जिसमें बहुत बदबू आ रही थी। उसी समय जब रोशनी चालू होती है तो उन्हें वहाँ एक विशाल पोलर बियर दिखाई देता है। यह वही पोलर बियर था जिसे डॉक्टर कुपेन के साथी यहाँ लेके आए थे। इस बीच जनरेटर चालू करने के बाद बार्ट वहाँ आ जाता है और भालू को देखकर वह एटम से उसके साथ एक तस्वीर क्लिक करने के लिए कहता है। और जैसे ही वह भालू पर हाथ रखता है उसे ऐसा लगता है जैसे किसी कीड़े ने उसे काट लिया हो, लेकिन वह इसे नजरअंदाज कर देता है। वे वहां से चले जाते हैं और अगले दृश्य में हम देखते हैं कि एवलिन अपने पिता को कॉल करती है। इस पर उसके पिता उसे डांट देते हैं। जब उन्होंने उसे वहां जाने के लिए मना किया था तो वे वहां क्यों गए। अब वह उन्हें रिसर्च फैसिलिटी पर रुकने के लिए कहता है। इसके बाद फिल्म में कुछ अजीब होता है। डॉक्टर क्रुपेन की महिला साथी डॉक्टर क्रुपेन और उनके बाकी साथियों को गोली मार देती है। फिर हम रात में दृश्य देखते हैं। रिसर्च फैसिलिटी में छात्रों में से एक को एक कमरे में अजीब कीड़े दिखाई देते हैं। उन कीड़ों को देखकर छात्र डर जाता है। वह अपना कमरा बदल लेता है, लेकिन उसकी महिला साथी वहीं रहती है। आधी रात को जब एवलिन उठती है तो देखती है कि कोई वहां आ रहा है। जब वह बाहर जाती है तो उसे डॉक्टर क्रुपेन की महिला साथी दिखाई देती है। वह हेलीकॉप्टर से बाहर आ ही रही थी। उसकी हालत बेहद खराब थी। एवलिन उसे रिसर्च फैसिलिटी के अंदर ले जाती है। यहाँ वे स्टूडेंट लोग उसकी देखभाल कर रहे थे। इसी बीच उनके एक छात्र साथी वहाँ आ जाती है जिसके पूरे शरीर पर रैशेज थे और यह देख सभी सहम जाते हैं। फिर दूसरा साथी भी उन्हें कीड़ों के बारे में बताता है जो कीड़े उसने कमरे के अंदर देखे थे और वो लड़का अभी भी डरा हुआ था और वह सलाह देता है कि हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। इसके बाद वे सभी लोग वहां से चलने की तैयारी में थे, लेकिन हेलीकॉप्टर में कुछ खराबी होने के कारण वे वापस नहीं लौट पाते और इसी सीन में हम देखते हैं वो इन्फेक्टेड महिला की मौत होने वाली थी। इस वक्त उसकी हालत बिगड़ती जा रही थी और उसके मुंह से किसी तरह का अजीब सा तरल पदार्थ भी निकल रहा था। एवलिन उसे बचाने की कोशिश करती है, लेकिन बार्ट समझ जाता है कि यह एक बहुत बुरा इन्फेक्शन है और वह एवलिन को कुछ भी करने से मना करता है। यहाँ अब वे लोग इस कमरे को सील कर देते हैं और एवलिन और एटम एवलिन के पिता की तलाश में जाते हैं। अनुसंधान स्थल पर पहुंचकर उन्हें एक जानवर दिखाई देता है जिसे कुछ कीड़े खा रहे थे और इसमें उन कीड़ों के अंडे भी हैं। उन्हें वहां एक लाश भी दिखाई देती है। लाश डॉक्टर के साथी की थी, जिसे देखकर उन्हें शक हुआ कि शायद उस महिला ने ही उन दोनों की हत्या की है। जब वे रिसर्च फैसिलिटी में लौटते हैं तो वे उस महिला के शरीर पर वही कीड़े और अंडे देखते हैं। उन्हें देखकर वे परेशान हो जाते हैं। यह सब देखकर एक छात्र काफी चिंतित हो जाता है और वो फिर वो रेस्क्यू हेलीकॉप्टर को कॉल करता है ताकि वह उन्हें रेस्क्यू कर ले। तभी एवलिन की नज़र उस पोलर बियर पर पड़ती है जिसके ऊपर उन्हें वही इन्फेक्शन नज़र आता है, जिसको देखकर वो समझ जाते हैं कि स्थिति काफ़ी क्रिटिकल है। यह एक तरह का इन्फेक्शन है जो महामारी की तरह फैल सकता है। एवलिन अपने साथियों को समझाती है कि हमें इस स्थिति में यहाँ से बाहर नहीं जाना चाहिए क्योंकि इस तरह यह इन्फेक्शन पूरी दुनिया में फैल सकता है। वह फैसला करती है कि वे रेस्क्यू हेलीकॉप्टर को भी यहाँ आने से मना करेंगे, लेकिन उसके साथी छात्र ने उसे ऐसा करने से मना किया और रेडियो सिस्टम को गोली चलाकर नष्ट कर देता है ताकि एवलिन हेलीकॉप्टर को यहाँ आने से रोक ना सके। और अगले सीन में हमें एक छात्रा दिखाई देती है जो एवलिन के साथ ही यहाँ आई थी। उसके शरीर पर वही अंडे थे। उसे देखकर एवलिन जानती है कि लड़की भी संक्रमित है।
फिर वे सभी वहां से फिर से लैब में जाते हैं जहां पर उन्होंने भालू के साथ महिला की बॉडी को रखा हुआ था। उसके शरीर से अजीबोगरीब कीड़े निकलते देख वे डर जाते हैं। वहीं दूसरी ओर बार्ट के हाथ में इंसेक्ट के काटने से इन्फेक्शन काफ़ी फैल चुका था। वो जानता था कि इस तरह तो ये इन्फेक्शन पूरे शरीर में फैल सकता है, इसीलिए वह फैसला करता है कि इन्फेक्शन से बचने और उसे रोकने के लिए वह अपना हाथ काट देगा। पहले तो बार्ट के साथी इस पर राजी नहीं हुए, लेकिन जब वह जोर देकर कहता है कि एवलिन वहाँ सबसे पहले फर्स्ट एड का इंतज़ाम करती है और साहस दिखाते हुए फिर एवलिन एक बड़े चाकू से उसका हाथ काट देती है। उसके हाथ से खून बह रहा था और एवलिन इसे रोकने की कोशिश करती है। अब उसके कटे हुए हाथ से कई कीड़े निकल रहे थे, लेकिन एटम उन्हें आग से मार देता है तो वो कीड़े आगे नहीं बढ़ पाते। इसके बाद हम देखते हैं कि एवलिन उन कीड़ों और इन्फेक्शन पर शोध करना चाहती है। इस दौरान उसे अपने पिता की डायरी मिलती है और उसमें पहले से ही उन कीड़ों और इन्फेक्शन के बारे में काफ़ी जानकारी थी। इससे हमें पता चलता है कि उसके पिता उन कीड़ों के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। यह सब देखकर एवलिन फैसला करती है कि वह महिला के हाथ से अपने पिता का कैमरा लेकर आएंगी, लेकिन यहाँ मौजूद सबने उसे ऐसा करने से मना किया। जब वह जोर देती है तो वह सहमत हो जाते हैं, लेकिन एक शर्त पर, यदि कोई कीड़ा उस पर आ जाएगा तो वे उसे कमरे से बाहर नहीं आने देंगे। वह इसे स्वीकार कर लेती है। हम देखते हैं कि एवलिन अपने शरीर को अच्छे से कवर कर लेती है और उस कमरे में चली जाती है। जैसे ही वह कैमरा लेते हुए बाहर आ ही रही थी, तभी अचानक भालू के शरीर से कीड़े निकल आते हैं और उस पर हमला करने ही वाले थे कि वह तुरंत रूम से बाहर आ जाती है। लेकिन इतने सब इंतज़ाम के बावजूद भी उसके शरीर में एक कीड़ा अंदर घुसने की कोशिश कर ही रहा होता है कि एटम उसे उसके शरीर से बाहर निकाल देता है। इस तरह वह सभी कीड़ों से बच जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि वह सभी डॉक्टर क्रुपेन के वीडियो को देख रहे थे। इस बीच वो कीड़े वहां आ जाते हैं और जब वे स्टूडेंट उन कीड़ों को देखते देखते लैब में जाते हैं तो देखते हैं कि भालू का शरीर उन कीड़ों ने डिकम्पोज कर दिया है और अब वे कीड़े लैब में बड़ी मात्रा में हैं। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उनके इन्फेक्टेड छात्र साथी भी उन सबसे उसको बाहर निकालने का अनुरोध कर रहे थे। इसके साथ वह यह भी बताना चाहती है कि उनका एक और साथी भी संक्रमित है, लेकिन इससे पहले वह यह बता पाती वो साथी उसे गोली मार देता है और वे सभी सोचते हैं कि इन्फेक्शन के प्रसार से बचने के लिए उसने उसे गोली मार दी। उसी सीन में हम देखते हैं कि एवलिन बार्ट का हाथ चेक कर रही थी और अपने हाथ में कीड़ों को देखकर इस बात की पुष्टि करती है कि बार्ट भी इन्फेक्टेड है। अब बार्ट ने फैसला किया कि वह यहीं पर रहेगा और वो बोलता है कि तुम सब यहाँ से चले जाओ। लेकिन बाहर जाने से पहले एवलिन और एटम फैसला करते हैं कि वे खुद का परीक्षण करके बाहर जाएंगे। अगर कोई संक्रमित होगा तो यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। इस पर उनका तीसरा साथी गुस्से में आ जाता है क्योंकि वह इन्फेक्टेड था। वह सबके सामने खुलासा करता है कि मैं इन्फेक्टेड हूँ, लेकिन मैं यहाँ से अवश्य बाहर निकलूंगा। यह सुनकर वह चिंतित हो जाता है और वह इसे रोक देता है, लेकिन उसके पास एक बंदूक होती है और एवलिन और एटम उसे समझा रहे थे कि वह अपनी खातिर सारी दुनिया को कैसे खतरे में डाल सकता है। बस कुछ समय के लिए अपनी जान बचाने के लिए कैसे वह पूरी दुनिया के लोगों को ख़त्म करने लगा है। लेकिन वह उनकी एक भी बात नहीं सुनता। वह उन्हें गोली मारने ही वाला था, लेकिन डॉक्टर क्रुपेन पीछे से आ जाते हैं और उन्हें गोली मार देते हैं। और यहाँ डॉक्टर क्रुपेन का आना उनके लिए एक जीवन रक्षक था। डॉक्टर क्रुपेन कहते हैं कि इस फैसिलिटी को नष्ट करना होगा ताकि इस इन्फेक्शन को फैलने से रोका जा सके। वे ऐसा करने ही वाले थे, लेकिन उन्हें लगता है कि उन्हें पहले पूरी रिकॉर्डिंग देखनी चाहिए। तो वीडियो देखकर उन्हें यह भी पता चलता है कि एवलिन के पिता भी इन्फेक्टेड हैं। उन्होंने खुद को खुद से ही इन्फेक्टेड किया था ताकि उन्हें इन्फेक्शन के बारे में पता चल सके और इस तरह वह अपनी जान देकर दुनिया की जान बचा सकते हैं। और यह सब देखकर एवलिन उदास हो जाती है। वह अपने पिता को समझाने की कोशिश करती है कि यह दुनिया को बचाने का तरीका नहीं है, लेकिन डॉक्टर उसकी बातों को इग्नोर करते हैं और डॉक्टर फिर उन दोनों को ही फैसिलिटी में लॉक कर देते हैं। इसी बीच रेस्क्यू हेलीकॉप्टर वहां आ जाता है जिसमें बैठकर डॉक्टर वहां से जाने लगते हैं। लेकिन इस बीच एवलिन और एटम बहुत कोशिश करने के बाद फैसिलिटी से बाहर आने में सफल होते हैं। एक बंदूक से हेलीकॉप्टर को गोली मारते हैं। इससे हेलीकॉप्टर अपना संतुलन खो बैठता है और वो फैसिलिटी के ऊपर गिरकर डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं। इसके कारण फैसिलिटी और हेलीकॉप्टर दोनों ही ख़त्म हो जाते हैं और हेलीकॉप्टर के फटने से एवलिन के दोस्त एटम की भी मौत हो जाती है। उसे देखकर एवलिन उदास हो जाती है और फिल्म के आखिरी सीन में हम देखते हैं कि एक कुत्ता चिड़िया को खा रहा है और वो पक्षी उसी इन्फेक्शन से संक्रमित है। डॉग को देखकर हमें यह भी पता चलता है कि यह एक पालतू कुत्ता है। इसे देखकर हम यह कह सकते हैं कि अब यह संक्रमण दुनिया में फैलने वाला है और यहाँ ये फिल्म समाप्त हो जाती है। वाल किल्मर ने डॉक्टर क्रिपेन, मार्था मकाइसक एवलिन की भूमिका अदा की है। एरोन एशमोर ने एटम गैलेन और स्टीव सॉन्ग ने लिंग चैन का किरदार अदा किया है।